Hello friends, welcome to Gargi classes. आज डेट है 1 मार्च 2021 और इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ देख लेते हैं जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट न्यूज़ हम डिस्कस करेंगे PSLV C51 की जो फ्लाइट कल सक्सेसफुल रही है उसके बारे में। इसमें टोटल 19 सैटेलाइट्स को लॉन्च किया गया था, उनमें से एक तो ब्राज़ीलियन सैटेलाइट था अमेजोनिया और 18 दूसरे सैटेलाइट्स थे जिनमें कुछ ऐसे सैटेलाइट्स थे जिनको डेवलप किया गया था इंडिया की डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में स्टूडेंट्स के द्वारा, राइट। तो देखेंगे इस आर्टिकल को। साथ में दूसरा आर्टिकल हम देखने वाले हैं कि green tribunal, national green tribunal ने अपनी तरफ से कुछ एप्लीकेशंस या फिर कुछ कंप्लेंट्स जो थी उनको डिसमिस कर दिया, ये कह के कि वो कंप्लेंट्स दायर होने में लेट हो गई। ठीक है, तो एक तो ये देखेंगे कितने टाइम के अंदर अंदर कोई भी कंप्लेंट रजिस्टर कर सकता है अगर कोई भी प्रोजेक्ट इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरियाज़ में या फिर आसपास के जो लोग हैं उस प्रोजेक्ट के इंस्टॉलेशन से अपने आप को थोड़ा सा वल्नरेबल समझते हैं, परेशानी में समझते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से ये वाला पोर्शन हम देखेंगे। और आगे वैक्सीन ड्राइव की अगर बात करें तो आपको पता है ही कि आज 1 मार्च था ही, तो अभी वैक्सीनेशन शुरू हो गया, तो ऑनलाइन भी स्लॉट बुक कराया जा सकता है नेक्स्ट राउंड ऑफ वैक्सीनेशन जो कि शुरू हो गया है। और ये पता है अब ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं कि जिसकी उम्र 60 साल से ज़्यादा है या फिर 45 साल से ज़्यादा उम्र के वो लोग जिनकी ऑलरेडी कोई बीमारी है, कोमॉर्बिडिटी ऑलरेडी हो, ठीक है, वो वैक्सीनेशन ले सकते हैं। बाकी फ्रंट पेज पे कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है जो हमें डिस्कस करनी हो। आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि प्रधानमंत्री मोदी ने कल एक अपने स्पीच में एक कॉन्वर्सेशन के ड्यूरिंग कहा कि आत्मनिर्भर भारत अभियान it's not a government policy, ये एक नेशनल स्पिरिट है जिसको दिमाग में रख करके अब इंडिया आगे बढ़ेगा। तो थोड़ा सा इस जो आर्टिकल है, ये जो रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो हम पिक करेंगे। ठीक है, इसके अलावा वाइस एडमिरल आर हरि कुमार, इनको new chief of western naval command appoint किया गया है। तो बस यही एक यहाँ पे लाइन काम किया। अगर आपको एग्जाम के प्रिपरेशन करो जहाँ पे फैक्चुअल चीज़ें इस तरीके की आती है तो आप इसको लर्न कर सकते हो। ठीक है, आगे चलते हैं। फिर नेक्स्ट आर्टिकल है जिसमें आपको एक बार थोड़ा सा खुद से एक काम करना पड़ेगा कि जो पोक्सो एक्ट है और जुवेनाइल जस्टिस से रिलेटेड जो प्रोविजंस हैं हमारे यहाँ पे, तो उनके बारे में आपको सर्च करना है UPSC पर्सपेक्टिव से, उसके बारे में रीड आउट करना, क्योंकि आर्टिकल में देखो जो डिटेल बताई हुई है वो बिल्कुल भी काम की नहीं है हमारी। बस एक चीज़ काम की है वो ये कि चिल्ड्रन या चाइल्ड वेलफेयर कमेटी है वो स्टैब्लिश की जाती है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, जिससे कि अगर जो बच्चे 18 साल या उससे कम उम्र के हैं, ठीक है, या फिर सत्रह सत्रह साल 12 साल, ये जो उम्र है, मतलब जो बच्चों की एज में जो कंसिडर होते हैं, उन लोगों के साथ में कोई भी सेक्सुअल अब्यूज़ होता है तो उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए हमारे यहाँ पे पोक्सो एक्ट है और साथ में जुवेनाइल जस्टिस एक्ट भी अवेलेबल है। तो आप इन दोनों को एक्ट्स को थोड़ा-थोड़ा रिवाइज़ करोगे गूगल पे, ठीक है। बाकी यहाँ पे कुछ काम का ज़्यादा दिया हुआ है नहीं। आगे चलते हैं, फिर हम आ गए एक्सप्लेन पेज पे। इस पे तीन आर्टिकल्स हैं। First article going back to school, इसको हम डिस्कस करेंगे कि जो प्राइमरी स्कूल है या प्री प्राइमरी स्कूलिंग है उसकी कितनी इंपॉर्टेंस है, क्या अभी तक का स्टडी की हुई है, मतलब क्या स्टेटस है हमारे बच्चों का एजुकेशन लेवल को अगर चेक करें, असर रिपोर्ट आती है उसके बारे में भी थोड़ा हम देखेंगे, और साथ में क्या करने की ज़रूरत है। और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 जो जुलाई 2020 में लॉन्च हुई थी उसके क्या मायने हैं, क्योंकि अप्रैल में फिर से स्कूल से एक बार ओपन हो रही है ऑलमोस्ट एक साल और एक महीने के बाद में, क्योंकि पिछले साल मार्च में ही बंद कर दी गई थी स्कूल्स को, तो उसके बाद में अब बच्चों को, छोटे जो बच्चे हैं उनको स्कूल में जाने का मौका मिलेगा, ठीक है, देखेंगे इस आर्टिकल को। दूसरा आर्टिकल है पिक्सल इंडियाज डिलेड फ्लाइट। ये पिक्सल इंडिया जो है एक यूँ मान लो स्टार्टअप है स्पेस से रिलेटेड, रिसर्च से रिलेटेड। इनका सैटेलाइट डेवलप होना था, बेसिकली ये पूरा सैटेलाइट का नेटवर्क डेवलप करने वाले थे, जो कि P S L V C fifty one के साथ में एक सैटेलाइट इसका जाने वाला था, ठीक है। बट प्रॉब्लम क्या हो गई, लास्ट में जाते जाते फिर थोड़ी सी फंक्शनिंग नहीं कर पाया, तो रिस्क नहीं ली गई, ठीक है। तो एक बार थोड़ा सा देखेंगे इस आर्टिकल को। तीसरा आर्टिकल है लेटरल एंट्री ब्यूरोक्रेसी में, उसके क्या तो रीज़न है, क्यों लेटरल एंट्री ली जा रही है, क्या इसका प्रोसेस है और इसको लेकर के क्या कंट्रोवर्सी है रिजर्वेशन को लेकर के, देखेंगे इस आर्टिकल को भी। आगे चलते हैं, इकोनॉमी पेज पे हम बात करें तो फ्यूल कॉस्ट राइज होने की वजह से जो फ्रीट हो रहा है, जो माल की ढुलाई होती है उसकी रेट्स भी राइज हो गई और उसका असर जो स्मॉल ट्रांसपोर्टर हैं उन पर ज़्यादा पड़ रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ देखने लायक ज़्यादा कुछ है नहीं, हम जानते हैं ये चीज़ ऑलरेडी। दूसरी ये जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है जो हम इस इकोनॉमी पेज से डिस्कस करेंगे वो एक तो ये कि जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी ने अभी तक अपना जो डिस्कशन किया है उसकी डिस्कशन की बेसिस पे अपनी रिकमेंडेशन जो है वो पार्लियामेंट को सौंपने वाली है, या तो 12 मार्च से पहले या फिर 12 मार्च तक कर दिया जाएगा। और मेन जो स्ट्रेस दी गई है वो एक तो ये कि डेटा लोकलाइजेशन, कि हमारे यहाँ का डेटा हमारे यहीं पर स्टोर किया जाए। दूसरा, जो माइनर्स का डेटा है, छोटे बच्चे जो होते हैं उनसे रिलेटेड जो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है उस डेटा को हैंडल करने से रिलेटेड। तो एक तो ये आर्टिकल देखेंगे। दूसरा आर्टिकल हम ये वाला देखेंगे जहाँ पे एक स्टडी या एक रिपोर्ट है जिसमें बताया जा रहा है कि लोअर या फिर लो इनकम नेशन जो हैं वहाँ पर एजुकेशन पे जो बजट एलोकेशन होता है वो 65% तक कम हुआ है। तो ये देखो और भी ज़्यादा इनइक्वालिटी बढ़ा चुका है कोरोना, क्योंकि ऑक्सफैम की एक रिपोर्ट में ऑलरेडी आपको पता ही है, आपको भी याद आ गया होगा मैं क्या बोलने वाला हूँ कि कोविड नाइन्टीन जो है वो एक इनइक्वालिटी वायरस है, बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटीज़ आ चुकी हैं पूरे वर्ल्ड में, सोसाइटी में, फैमिली में भी आप देख सकते हो। ठीक है, तो देखते हैं अब एक एक आर्टिकल को डिटेल में, बाकी और कुछ भी इंपॉर्टेंट है नहीं। फर्स्ट आर्टिकल है श्रीहरिकोटा सतीश सतीश धवन स्पेस सेंटर से P S L V C fifty one ने लिफ्ट किए टोटल 19 सैटेलाइट्स, उनमें एक ब्राज़ील का 600 किलोग्राम का सैटेलाइट था तो 18 दूसरे सैटेलाइट्स थे। ये तिरपनवीं सक्सेसफुल फ्लाइट थी पी एस एल वी की। और आप देखोगे इसमें जो संडे को लॉन्चिंग हुई है उसमें एक जो सैटेलाइट था ब्राज़ील का मेन, उसका नाम था अमेजोनिया, हमें नाम याद रखना है। 637 किलोग्राम का ये कॉमर्शियल रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है जो कि Brazilian space research agency I N P E के द्वारा डेवलप किया गया है और साथ में 18 दूसरे को पैसेंजर सैटेलाइट्स भी लॉन्च किए गए हैं। ठीक है, अभी इसकी काउंटडाउन क्या थी वो हमारे इतनी काम की है नहीं। अब इसकी थोड़ी देख लेते हैं कि कौन-कौन से सैटेलाइट किन-किन कंट्रीज़ के थे वो डिटेल्स। ये जो अमेजोनिया नाम दिया गया है इसकी वजह क्या है कि अमेजॉन फॉरेस्ट में जो भी एक्टिविटीज़ हो रही हैं, चाहे वो एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ हो रही हैं, डिफॉरेस्टेशन एक्टिविटीज़ हो रही हैं, उनको मॉनिटर करने के लिए ये सैटेलाइट लॉन्च किया गया है, जो कि अमेजॉन में जितने भी बायो रिजर्व्स हैं उनको मॉनिटर करके बायो रिजर्व प्रोटेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से काम करेगा, जो कि एक रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है। Okay, P S L V C fifty one इसमें अमेजोनिया ये हो ही गया। अब इसमें आप देखोगे कि 18 सैटेलाइट जो दूसरे थे, जो को पैसेंजर्स थे, उनमें 5 तो इंडियन सैटेलाइट्स हैं और 13 यूएसए के थे। ठीक है, अब इंडियन सैटेलाइट्स जो हैं उनमें से ज़्यादातर जो देखोगे वो यूनिवर्सिटी कॉलेजेस के थे, जैसे यूनिटी सेट, ठीक है, ये स्टूडेंट्स के द्वारा डेवलप किया गया था जेपीआर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, जो कि श्री पर, आ, पेरुदुम, पेरुमदुब, पेरुम्बुदूर, सॉरी, श्री पेरुम्बुदूर से बनाया हुआ, ठीक है, वहाँ पर ये इंस्टीट्यूट है JPR institute of technology Shri Perumbudur. इसके अलावा G H Raisen, Raisoni college of engineering, ये नागपुर की, वहाँ उनका भी एक सैटेलाइट। ऐसे ही Shri Shakti institute of engineering Coimbatore की एक इंस्टीट्यूट। ऐसे ही सैड सेट सतीश धवन सैटेलाइट, जो कि एक फर्म है स्पेस किड्स इंडिया, ठीक है, उसके द्वारा बनाया हुआ ये सैटेलाइट है। तो यूनिटी सेट है ना, वो तो एक तरीके का आप देखोगे रिले सर्विस प्रोवाइड करेगा। रिले सर्विस का मतलब ज़रूरत के हिसाब से स्विचिंग कैसे होती है रिमोट सेंसिंग में, वो ये एक नैनो और सेड सेट जो है सतीश धवन के नाम पे जो सैटेलाइट तैयार किया गया है वो एक नैनो सैटेलाइट है, ठीक है, जो कि रेडिएशन को स्टडी करेगा, स्पेस वेदर के बारे में स्टडी करेगा और लॉन्ग रेंज कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन के बारे में डेमोन्स्ट्रेशन देगा। इस तरीके से। और रही सही में और यूएसए की सैटेलाइट्स भी हैं, वो भी लॉन्च किए गए हैं इसके साथ साथ में। ओके, तो अब चलते हैं आगे, बाकी और चीज़ें आप देख सकते हो यहाँ पर। के सिवान जो कि इसरो के चेयरमैन हैं, ये आप भी ध्यान, आपको ध्यान होगा इस चीज़ का, ये आप याद रख सकते हो। बस थोड़ा सा हमें आपको सर्च करने वाली बात क्या है कि P S L V C fifty one launch जो है ना, वो अपने आप में थोड़ा सा यूनिक ऐसे भी है क्योंकि न्यू पावर कॉन्फ़िगरेशन के बेसिस पे ये तीसरी फ्लाइट है। अब आपको पी एस एल वी की कॉन्फ़िगरेशन के बारे में जानना है गूगल करके कि कैसे कॉम्पोजिशन होता है, कितनी स्टेज के अंदर इंजन काम करता है, कहाँ पर सैटेलाइट लोकेटेड होते हैं, वो आप इसकी फंक्शनिंग प्रॉपरली खुद से पढ़ोगे। आगे चलते हैं। न्यूज़ तो है ये कि ग्रीन नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने कुछ जो भी फाइलिंग हुई थी, जो भी कंप्लेंट्स आई थी, उनमें से आधी को कैंसिल कर दिया, ये कह के कि भाई आपने टाइम पर फाइल नहीं किया, जो भी आपके ग्रीवांसेस थे, जो भी कंसर्न्स थे, ठीक है। तो लगभग 22 एप्लीकेशन आई थी, उनमें से हाफ that means 11 को कैंसिल कर दिया गया, ठीक है। इन देखो, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट 2010 आया था, जिसके बेसिस पे ये बॉडी स्टैब्लिश की गई थी और इसमें ये कहा गया था कि अगर कोई भी रीजन में कोई भी प्रोजेक्ट अगर लॉन्च किया जाता है तो उस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट कर होने से पहले उस प्रोजेक्ट के जो भी मालिक हैं उन लोगों को ग्रीन क्लियरेंस लेना होगा, एनवायरमेंटल क्लियरेंस लेने की ज़रूरत होगी। और जो भी अफेक्टेड पार्टीज़ हैं, जैसे कि वहाँ के लोकल लोग हो गए या ट्राइबल लोग हो गए या कोई भी वहाँ पर कम्युनिटी है जिनको कोई परेशानी हो सकती है, उन लोगों को 30 दिन के अंदर अंदर अपनी तरफ से कंप्लेन दायर करनी पड़ेगी और 30 दिन के अंदर अंदर ही फिर, फिर उसके बाद में उसकी सुनवाई हो सकती है। बट हाँ, जो एनजीटी है वो कहीं ना कहीं 60 दिन की माफ़ी और दे सकता है, तो टोटल 90 डेज़ तक जो है वो एप्लीकेशन दायर की जा सकती है। तो यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है कि जो 11 एप्लीकेशंस डिसमिस की गई हैं उनमें जो डिले हुआ वो 44 डेज़ से 90 डेज़ तक के बीच का था, तो इसको तो माफ़ भी किया जा सकता था, बट नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने 30 दिन के ऊपर जाते ही उन एप्लीकेशंस को कैंसिल कर दिया। अब देखते हैं थोड़ा आगे। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है उसको 2010 में एक एक्ट के बेसिस पर स्टैब्लिश किया गया था और एनजीटी ने रिप्लेस किया था एनईएए। एनईएए का फुल फॉर्म था नेशनल एनवायरमेंटल अपीलेट अथॉरिटी। क्योंकि एनईएए एफिशिएंटली काम नहीं कर रहा था, बहुत सारे क्रिटिसिज्म का सामना कर रहा था, तो इस वजह से 2010 में फिर एनजीटी का एक एक्ट आता है और उसके बेसिस पे नेशनल एनवायरमेंटल sorry national green tribunal establish कर दिया जाता है। तो अभी जितने भी केसेज आए हैं उनमें जितने केसेज में डिस्पोजल हुआ है या कैंसिल कर दिया ग्यारह अपील्स को, तो उनमें कहाँ कहाँ के प्रोजेक्ट्स थे वो हम देख सकते हैं। नंबर वन कि सैंड माइनिंग को लेकर के गंगा के बेसिन में उत्तराखंड का एक तो ये था, गोपुरम गोपुरम ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट जो कि आंध्र प्रदेश में डेवलप हो रहा है उसको लेकर के थी। ऐसे ही थर्मल पावर प्लांट तेलंगाना में, ऐसे ही कोल लाइमस्टोन माइनिंग छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात में। तो अलग अलग रीजन से ये अपीलें थी, बट ये कह के कि भाई आपने तीस दिन से ज़्यादा डिले कर दिया अपनी जो क्लेम थी या जो भी कंप्लेंट्स थी या जो भी आप एनजीटी में रिव्यू पिटिशन डालना चाह रहे थे, तो इस वजह से उनको कैंसिल कर दिया गया। तो आपके लिए अब टास्क क्या है, एनजीटी के बारे में अब आपको थोड़ा बहुत देखना है क्योंकि UPSC में इन बॉडीज़ के बारे में क्वेश्चन आते रहते हैं। आगे चलते हैं। आत्मनिर्भर कैंपेन जो है वो गवर्नमेंट की पॉलिसी नहीं है, ये एक नेशनल स्पिरिट है। कल प्रधानमंत्री मोदी ने अपने एड्रेस में ये बात कही और ये एड्रेस कब हो रहा था, जब साइंस डे ऑब्जर्व किया जा रहा था ट्वेंटी एट्थ ऑफ फरवरी को, जो कि किस बेसिस पर सेलिब्रेट किया जाता है, डॉक्टर सी वी रमन ने जो रमन इफेक्ट दिया था उनके पॉइंट ऑफ व्यू, मतलब उनके लिए डेडिकेटेड ये दिन है। इस रमन इफेक्ट के लिए डेडिकेटेड ये डे है जो नेशनल साइंस डे के हिसाब से सेलिब्रेट होता है अट्ठाईस फरवरी को। तो एक तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। दूसरी अगर हम देखें कि रीजनल लैंग्वेजेस में जो कमेंट्री है उसको प्रमोट करने की बात करें, जैसे कोई भी स्पोर्ट्स चल रहा है, फॉर एग्जांपल क्रिकेट हो गया, वॉलीबॉल हो गया, तो बोले क्यों ना फिर रीजनल लैंग्वेजेस में उनकी कमेंट्री होनी चाहिए, जिससे कि हमारी जो नेटिव लैंग्वेजेस हैं या फिर जो रीजनल लैंग्वेजेस हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट डायलेक्ट्स हैं, उनको प्रोटेक्ट किया जाए। जैसे ये बता रहे हैं कि संस्कृत में क्रिकेट कमेंट्री हुआ करती थी, ठीक है, तो बोला इसी तरीके का वर्जन क्यों ना अब हम प्रमोट करें, ठीक है। तो एक ये लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने की भी बात की जा रही है कि अलग अलग रीजन्स में अलग अलग जो हमारी डाइवर्सिटी है, और इंडिया के लिए जो एक मेन बात कही जाती है यूनिटी इन डाइवर्सिटी, उसको रियल सेंस में हमें जीने की ज़रूरत है। तो इससे क्या होगा, इंडिया आत्मनिर्भर भी बनेगा, अपने लोग जो हैं अपनी खुद की लैंग्वेज में प्राउड फील करेंगे तो अपने आप ही फिर उनको और ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा, आत्मनिर्भरता आएगी। आगे चलते हैं। अब हम आ गए एक्सप्लेन पेज पे। इस पे हम बात करेंगे going back to school. Article लिखा हुआ है रुक्मणी बनर्जी के द्वारा। देखो इंडिया की अगर आप बात करें तो एक क्रिटिकल क्रॉस रोड पे हम चल रहे हैं अभी, जहां पे यंग चिल्ड्रंस चिल्ड्रंस के बारे में हम बहुत चिंता में हैं कि एक तो एजुकेशन नहीं हो पा रही है और दूसरी तरफ जो है कोरोना बढ़ना फिर से शुरू हो गया है। कोरोना का डर अभी भी ख़त्म नहीं हो रहा है, पर फिर भी एक थोड़ा सा स्कोप दिखाई दे रहा है कि जो स्कूल्स मार्च 2020 में बंद हुई थी वो अभी पहली बार अप्रैल 2021 में खुलेंगी। तो ऑलमोस्ट एक साल के बाद में सेकंड स्टैंडर्ड तक के बच्चे, स्टैंडर्ड तक के जो बच्चे हैं वो पिछले एक साल में एक बार भी स्कूल नहीं गए, या फिर उनकी प्री प्राइमरी स्कूल जो एजुकेशन होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाई, या फिर वो आंगनवाड़ी में जाकर के अपनी प्री स्कूल करते, थोड़ा बहुत अवेयरनेस आती, थोड़ा बहुत वो खेलते कूदते खेलते खेलते कुछ सीखते हैं कि किस तरीके से बिहेवियरल सेंस आना चाहिए, थोड़ा मैथमेटिकल सेंस आना चाहिए, लिंग्विस्टिक, या फिर हो सकता है चीज़ों को समझने की आदत हो, या खुद की फीलिंग्स को वर्ड्स में एक्सप्रेस करने की जो प्रैक्टिस है वो होनी, अपनी मेंटल एबिलिटी को इंक्रीज़ करना, वो जो शुरुआत में जो बच्चों के साथ में एक्टिविटीज़ कंडक्ट कराई जाती हैं वो बिल्कुल ज़ीरो रही पिछले एक साल में। तो अब फिर से बच्चों को स्कूल में लाना एक साल के बाद में एक तो अच्छी बात भी है, बट दूसरी तरफ हमें थोड़ा सा अब रिव्यू करने का टाइम भी है। देखो होता क्या है कि every crisis becomes an opportunity. बस ओपिनियन का थोड़ा सा हमें चेंज करने की ज़रूरत है, जो हम परसीव कर रहे हैं, जो हम देख रहे हैं, वो चीज़ थोड़ा सा अलग एंगल से देखने की ज़रूरत है, राइट। तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो थी उसमें ये चीज़ बिल्कुल फोकस में रखी गई है कि जो प्री प्राइमरी स्कूल हैं उस पर हमें ध्यान देने की ज़रूरत है, जिससे क्या होगा, जो बच्चे प्री मैथमेटिकल कैलकुलेशन उनको समझ सके, लिंग्विस्टिक स्किल्स को वो डेवलप कर सके, सोशल बिहेवियरल इमोशनल स्किल्स उनमें आ जाए। इससे क्या होगा कि वो जब फॉर्मल स्कूलिंग की तरफ जाएंगे, फर्स्ट सेकंड मतलब आगे जैसे बढ़ेंगे थर्ड फोर्थ फिफ्थ, तो उनकी स्कूलिंग में फिर उनको स्मूथनेस में काम करने में प्रॉब्लम ना आए। और दूसरा, फ्यूचर के लिए एक फाउंडेशन भी उसी टाइम पे स्टैब्लिश होता है, क्योंकि ये ऐसा बताया जाता है, बायोलॉजिकली प्रूवन चीज़ है कि पाँच साल तक बच्चे का ऑलमोस्ट 95% या उससे ज़्यादा ब्रेन डेवलप हो जाता है। तो उसी टाइम पे कुछ क्रिएटिव होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखो, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के हिसाब से आंगनवाड़ीज़ को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखी है, क्योंकि यहाँ पर फाउंडेशनल लर्निंग होती है और पर्टिकुलरली किस एज ग्रुप के लिए, तीन से आठ साल के जो बच्चे होते हैं, और ये पाँच साल का जो टाइम है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें प्री स्कूल एक्सपोजर होता है शुरुआती तीन साल का, और फिर प्राइमरी स्कूल की एजुकेशन होती है दो साल की। कहने का मतलब तीन साल में तो वो शुरुआती केवल लर्निंग होगी प्लेइंग के साथ साथ में, फिर इनका ट्रांजिशन हो जाता है प्राइमरी स्कूलिंग में, जिसमें फर्स्ट और सेकंड क्लास की स्टैंडर्ड में उनकी एजुकेशन चलती रहती है। तो ये पूरा पाँच साल का जो एक टेन्योर है, ये कहीं ना कहीं फाउंडेशनल स्कोप तैयार करता है एक बच्चे के लिए, जिससे कि वो अपनी आगे आने वाली ज़िंदगी में सफल हो सके। असर की अगर रिपोर्ट हम देखें, जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस है इंडिया में, क्योंकि वो बेसिक रीडिंग और अरिथमेटिक की जो लर्निंग्स हैं, कैलकुलेशंस जो करने की प्रैक्टिस है बच्चे की, उसके बारे में स्टडी करता है। और ये एक हाउस होल्ड सर्वे है जिसमें स्पेसिफिकली डिस्ट्रिक्ट्स पिक किए जाते हैं, घरों पे सैंपल लिए जाते हैं और फिर उसके बाद बेसिस पे रिपोर्ट तैयार की जाती है। तो अभी लेटेस्ट नेशन वाइड असर का जो सर्वे हमारे पास अवेलेबल है वो 2018 का है, जिसमें 596 डिस्ट्रिक्ट्स में ये असर का सर्वे कंडक्ट किया गया था लगभग साढ़े तीन लाख हाउस होल्ड्स में। तो इसका डेटा टेबल में बताया हुआ है, बट टेबल में ना देख करके हम यहीं पर देखेंगे क्योंकि टेबल में बड़ा समझ में नहीं आएगा। यहाँ पे सिंपल लैंग्वेज में बताया हुआ है जो काम की चीज़ है वो। यहाँ पे देख रहे हैं कि रूरल एनरोलमेंट पैटर्न को अगर देखें, कौन से ग्रुप ऑफ एज में, तीन से आठ साल की जो बच्चे हैं उनकी, तो उनकी इंस्टीट्यूशनल सेटिंग को थोड़ा डिकोड करने की कोशिश करें तो इसमें स्टेट वाइज वेरिएशन बहुत देखा गया है। जैसे कि उड़ीसा, छत्तीसगढ़, ये वो स्टेट्स है जहाँ पर तीन या चार साल के जो बच्चे हैं वो आंगनवाड़ी अटेंड कर रहे हैं। दूसरी तरफ यूपी और राजस्थान जैसे स्टेट्स हैं वहाँ पर बहुत कम प्रोपोर्शन है जो कि तीन, जो वहाँ पर तीन से चार साल के जो बच्चे हैं उनका बहुत कम प्रोपोर्शन है जो कि आंगनवाड़ी में जाता है, और बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका कहीं पर कोई एनरोलमेंट है ही नहीं। तो ये वेरिएशन आप देख सकते हो कि उड़ीसा, छत्तीसगढ़ जिनको बैकवर्ड स्टेट बोला जाता है वहाँ पर तो आंगनवाड़ी का एक्सेसिबिलिटी ज़्यादा है, ठीक है। दूसरी तरफ यूपी और बिहार, इन दोनों स्टेट्स के हाल हमने अभी देखी है। देखो, एक सोशलाइजेशन करना मतलब एक इंटरेक्शन हो, बच्चे भी कम्युनिटी बनाते हैं, उनमें भी डिस्कशन होता है, उनमें भी फिर फ़र्क को समझते हैं वो लोग। तो वो जो सोशलाइजेशन होता है ना, जो एक्सपीरियंस करते हैं बच्चे अपनी फैमिली के टाइम पे या आंगनवाड़ी के में जब वो जाते हैं, खेलते हैं अलग-अलग खिलौनों से, अलग-अलग स्ट्रक्चर बना करके, उससे क्या होता है। और साथ में उनको इम्यूनाइजेशन अगर देना हो, क्योंकि शुरुआती सालों में हमें पता है कि बच्चों में इम्यूनिटी डेवलप करने के लिए इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, वैक्सीनेशन प्रोग्राम ये चलते रहते हैं। तो अगर आंगनवाड़ी में अगर बच्चे जाते हैं तो उनको अच्छे से केयर भी मिलती है और उनका एक डेटा भी अच्छे से मेंटेन रह पाता है। साथ में जो मिड डे मील स्कीम्स है या फिर आंगनवाड़ियों में जो खाना मिलता है उससे भी क्या होता है, न्यूट्रिशियस बेनिफिट्स भी अवेलेबल होता है। तो ओवरऑल डेवलपमेंट होता है एक बच्चे का जब वो early education in anganwadi centre से करता है। तो इन्हीं चीज़ों को प्रायोरिटी में रख करके नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में जो लॉन्च हुई है वो इसी पर फोकस कर रही है कि बच्चे की अगर शुरुआत अच्छी हो गई, वही बात है, नींव अगर अच्छी लग गई तो फिर बिल्डिंग बड़ी बनाने में प्रॉब्लम नहीं आती। फिर आगे राइटर बताना चाह रहे हैं कि कोऑर्डिनेशन फ्लेक्सिबिलिटी पर ध्यान देने की ज़रूरत है। देखो, हमेशा एक चीज़ ध्यान रखनी चाहिए हमें कि वन साइज़ फिट्स ऑल, ये कभी भी ये अप्रोच हमेशा काम नहीं करती है, क्योंकि इंडिया एक डाइवर्स कंट्री है, डाइवर्स सोसाइटी के लोग हैं, अलग-अलग एथनिसिटी है, अलग-अलग लैंग्वेजेस है, अलग-अलग उनके इश्यूज़ हैं। तो उसके हिसाब से हमें अलग-अलग प्लान भी बनाने की ज़रूरत है। ऐसा नहीं कि एक प्लान सेंट्रल गवर्नमेंट ने बना दिया और वो फिर सुपर इम्पोज करते चले गए। देखो, करंट स्टेट, स्टेट्स की अगर, अगर पैटर्न को हम देखें तो ये चीज़ हमने प्रीवियसली देखी कि यूपी राजस्थान को कंपेयर किया उड़ीसा छत्तीसगढ़ से, तो कितना डिफरेंस था। ऐसे ही Education and women and child development ministry ने, एजुकेशन मिनिस्ट्री और women and child development ministry ने अपनी तरफ से कुछ इफेक्टिव वेज डिफाइन किए हैं कि किस तरीके से साथ में आकर के काम करें और बच्चों की वेलफेयर पे काम किया जाए, और उसमें आंगनवाड़ी सेंटर्स को और भी ज़्यादा स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। एक कॉमन गोल होना चाहिए जिसमें बच्चों का फाउंडेशन अगर स्ट्रांग हो जाएगा तो फिर वो डेफिनेटली आगे फ्यूचर में भी अपने लिए कुछ अच्छा डेफिनेटली करेंगे। और वही बात है, वो लाइबिलिटी नहीं बनेंगे। अगर हेल्दी बच्चे होंगे, एजुकेटेड बच्चे होंगे और उनका ब्रेन अगर शार्प होगा तो देश के लिए एसेट बनेंगे, ना कि लाइबिलिटी। ठीक है, वही चीज़ कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है और एक्सपर्ट्स का भी यही मानना है। साथ में पाँच साल तक की एज की अगर बात करें तो आप हमारे इंडिया में इस एज को बहुत इंटरेस्टिंग कंसिडर किया जाता है, जैसे कि टेबल में यहाँ पे बताया हुआ है। देखो, रूरल चिल्ड्रंस की अगर बात करें, जो पाँच साल तक के बच्चे हैं वो अभी भी आंगनवाड़ी में हैं, और दूसरी तरफ प्री प्राइमरी जो ग्रेड है, जिसको हमने बोला प्री प्राइमरी वाले कौन से, जो शुरुआत से तीन से लेके के तीन चार, चार से पाँच, पाँच से छः, ये जो तीन से छः साल तक का जो टेन्योर है that is pre primary grade. इसके अलावा इसमें आधे बच्चे तो ज़्यादातर, मतलब कई स्टेट्स स्कूल गवर्नमेंट स्कूल्स में भी जा रहे हैं बच्चे और कुछ प्राइवेट स्कूल्स में भी जा रहे हैं, और कुछ स्टेट्स ऐसे भी हैं जहां पर फिफ्टी परसेंट तो गवर्नमेंट स्कूल्स में ज्वाइन कर रहे हैं और कुछ बच्चे प्राइवेट स्कूल्स में ज्वाइन कर रहे हैं। बट ये जो प्रिपरेशन होनी चाहिए ना कि फॉर्मल स्कूलिंग जब शुरू हो जाती है क्लास थर्ड से यूँ मानो आप, ठीक है, तो उसके पहले इनका बेस बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होना ज़रूरी है। और इसी चीज़ पर ध्यान देते हुए एक foundational literacy and numeracy mission ये लॉन्च किया गया है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अलोंग, मतलब उसके साथ साथ में। इससे क्या होगा कि जो बच्चे फर्स्ट स्टैंडर्ड में एंटर हो रहे हैं उनकी क्वालिटी एजुकेशन उनको मिल सके। और एक हमें पता है ही कि राइट टू एजुकेशन एक्ट दो हज़ार नौ वो आया था, उसमें क्या था, फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन देनी छः से चौदह साल के बच्चे। तो इसमें आप देखोगे तीन से छः साल ये वाली एज जो है वो मिसिंग है, ठीक है, इसको हम प्री प्राइमरी स्कूलिंग बोल रहे हैं। तो इस स्कूलिंग पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है और इसमें आंगनवाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो राइटर यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ बोल रही है वो ये कि देखो कुछ स्टेट्स ने बहुत अच्छा किया है अपने लेवल पे। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया जा रहा है पंजाब का, कि पंजाब ने जिस तरीके से अपने जो छोटे बच्चे हैं उनको अपनी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ करवा करके और एक नया ही मेथड तैयार करके उनको और ज़्यादा क्रिएटिव बनाने की कोशिश की और उसका आउटकम उनको मिल भी रहा है। तो बोलो वही चीज़ हम अप्लाई कर सकते हैं। देखो छोटे बच्चों के लिए जो स्कूल होती है उनको किडन गार्डन बोला जाता है वैसे तो, ठीक है, किड, किड मतलब किड गार्डन एक तरीके से कि हाँ छोटे बच्चों की स्कूल हो गई, राइट। तो एक इस तरीके के गार्डन्स क्रिएट करने कि जहाँ पर वो बच्चे खेलते खेलते सीख जाएं, ठीक है, वहाँ पर वो एक दूसरे से बात करें, डिस्कशन भी करेंगे, एक दूसरे से स्टोरी भी सुनेंगे, अपनी फीलिंग्स को नरेट करने की भी आदत पड़ेगी, फ्रीली एक्सप्रेस भी करेंगे, सोचना भी शुरू करेंगे, पिक्चर को देख करके परसेप्शन भी बनाएंगे। तो उससे क्या हो जाएगा कि उनकी जो लर्निंग की कैपेसिटी है ना, एक वो ग्रास्पिंग पावर जो है, जो प्रोडक्टिविटी आनी चाहिए ना, वो उनको डेफिनेटली मिलेगी। और ये चीज़ जो है स्टैंडर्ड वन एंड सेकंड के कैरिकुलम में हम एक्सपेक्ट भी करते हैं और यही चीज़ें कहीं ना कहीं लर्न करानी उनको सिखाने की ज़रूरत है। ठीक है, देखो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में रिकमेंड किया हुआ है बाल वाटिका। बाल वाटिका का मतलब बाल मतलब किंडर मतलब बच्चे, एंड वाटिका का मतलब हो गया गार्डन, that means garden, बच्चों का गार्डन जहां बच्चे खेलते खेलते सीखेंगे। यही चीज़ें यहाँ पे बताई हुई है कि देखो हमें जो डर है ना स्कूलिफिकेशन की, हर चीज़ में केवल एक पैक रूम में बिठा दो, टीचर पढ़ा दे उनको, बस रोट लर्निंग करवा दे, उसकी बजाय एक एंटरटेनमेंट बेस्ड एक लर्निंग हो, प्लेइंग बेस्ड एक लर्निंग हो, जहाँ पर सोशियो इमोशनल कॉग्निटिव एक्सपीरियंसेस बच्चों के बढ़े और उसी का फिर असर उनको थ्रू आउट लाइफ अपनी ग्रोथ में या अपनी खुद की प्रोग्रेस में महसूस हो। आगे चलते हैं। पिक्सल इंडिया का जो फ्लाइट होने वाला था P S L V C fifty one के साथ में, उसको एक बार होल्ड पे रख दिया गया है। देखो पिक्सल इंडिया बेसिकली आप देखोगे तो ये इंडिया की अपनी तरफ से एक प्राइवेट एक लैब है कह सकते हो, या फिर प्राइवेट प्लेटफॉर्म है जहां पर काम करने की कोशिश की जा रही है सैटेलाइट साइंस के लिए, या जो आप कह सकते हो स्पेस साइंस के लिए। ठीक है, वैसे तो P S L V C fifty one के साथ में लॉन्च करना था पिक्सल के, पिक्सल इंडिया का जो पूरा नेटवर्क तैयार करने वाले थे, जिसमें ये पूरे अर्थ को एक एक स्पॉट को डायरेक्टली कंट्रोल या एक तरीके से मॉनिटर करना चाह रहे थे, जिससे कि क्लाइमेट चेंज, एग्रीकल्चर या अर्बन प्लानिंग उनके लिए काम कर सके वो। तो मतलब अर्थ इमेजिंग सैटेलाइट का एक ग्रुप था ये, बेंगलुरु बेस्ड एक आप कह सकते हो कॉन्स्टलेशन है, मतलब एक तरीके से बेंगलुरु बेस्ड ये प्लेटफॉर्म है, एक फॉर्म है जो ये काम करना चाह रही थी। बट प्रॉब्लम क्या हुई, इसका जो सैटेलाइट लॉन्च होने वाला था उसको सर्टेन सॉफ्टवेयर इश्यूज़ के चलते, मतलब कुछ सॉफ्टवेयर में ग्लिचेज आने लग गए थे, इस वजह से फिर इसको लॉन्च करने से एक बार डिले कर दिया गया। और जो अमेजोनिया है वन सैटेलाइट, उसके साथ में अठारह दूसरे सैटेलाइट्स को लॉन्च कर दिया गया। ठीक है, जिसमें आप देखोगे यूएसए के सैटेलाइट्स भी हैं, इंडिया के भी पांच सैटेलाइट हमने देखे। यही चीज़ इसमें बताई जा रही है। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है लेटरल एंट्री इनटू ब्यूरोक्रेसी, क्या रीजंस हैं, क्या कंसर्न्स हैं, क्या प्रोसेस है। देखो इस महीने में अभी earlier this month, that means आप कह सकते हो फरवरी, राइट, तो UPSC ने अपनी तरफ से कुछ एडवर्टीजमेंट रिलीज़ किए थे कि टैलेंटेड और मोटिवेटेड इंडियंस जो कि विलिंग है इंडिया की नेशन, मतलब हमारे नेशन की बिल्डिंग में कंट्रीब्यूट करने के लिए। तो टोटल तीन तो जॉइंट सेक्रेटरी की पोस्ट के लिए वो ओपन था और 27 डायरेक्टर की पोस्ट के लिए गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में डायरेक्ट एंट्री, बस उसका एक प्रोसेस होगा। और इसको डायरेक्ट एंट्री इसलिए क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे इस लेवल पर जो भी कोई इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज का या फिर भी कोई भी सिविल सर्विसेज का इंडिविजुअल प्रमोट होते होते पहुँचता है तो उसको पहले बहुत हद तक ग्राउंड एक्सपीरियंस होता है। बट यहाँ पर लेटरल एंट्री इसलिए बोल रहे हैं कि सीधा एंट्री दी जा रही है, एक प्रोसेस फॉलो होगा उसके बेसिस पे। सबसे बड़ी मेन बात जो है कंट्रोवर्सी की वो ये कि ये जो वैकेंसी है इनमें रिजर्वेशन का कोई प्रोविज़न नहीं है, ना एससी के लिए, ना एसटी के लिए, ना ओबीसी के लिए। तो देखो लेटरल एंट्री का मतलब क्या है या एंट्री होती क्या, लेटरल एंट्री है क्या है। देखो नीति आयोग ने तीन थ्री इयर्स एक्शन एजेंडा जो अपना दिया, उसमें सेक्टोरल ग्रुप ऑफ सेक्रेटरीज ने सेक्रेटरीज ऑन गवर्नेंस की तरफ से एक रिपोर्ट सबमिट हुई थी फरवरी 2017 में, और उन्होंने रिकमेंड किया था कि हमें उन पर्सनल्स को एडमिट करने की चाहिए या उस मिडिल में लाने की ज़रूरत है सीनियर मैनेजमेंट लेवल या मिडिल लेवल पे, जिससे कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो इफेक्टिवली काम कर सके या जो प्राइवेट सेक्टर के जो एक्सपीरियंसेस हैं उन एक्सपीरियंसेस को नेशन मेकिंग में हम काम में ले सकें, और उसी को फिर लेटरल एंट्री बोली गई। अभी तक तो क्या था कि जॉइंट सेक्रेटरी डायरेक्टर लेवल पे जो लोग भी अपॉइंट हो रहे हैं वो थे इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस और सेंट्रल सिविल सर्विसेज के जो प्रोमोटीज हैं जिनको प्रमोट किया जा चुका है। तो बेसिकली एक जॉइंट सेक्रेटरी है ना, इसकी रैंक आप देखोगे तो थर्ड हाईएस्ट रैंक आती है इसमें। अगर ब्यूरोक्रेसी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें सबसे ऊपर होता है सेक्रेटरी, किसी भी मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी, और साथ में फिर एडिशनल सेक्रेटरी नंबर टू और फिर जॉइंट सेक्रेटरी। तो ऐसे करके पहले आते हैं कौन, जॉइंट सेक्रेटरी, और फिर उसके बाद में डायरेक्टर्स। तो इन पर आप देखोगे डायरेक्ट एंट्री की ये स्कोप या ऑप्शन निकाला गया था। तो गवर्नमेंट के पास में क्या रीजनिंग है इसके पीछे, जो डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल ट्रेनिंग की अगर हम बात करें, उसके minister of state Jitendra Singh, उन्होंने जब अपना स्टेटमेंट दिया तो ये कहा कि टाइम टाइम पर हमें अलग अलग प्रोमिनेंट पर्सन्स को अपॉइंट करने की ज़रूरत पड़ती है, जिससे कि वो अपनी एक्सपर्टाइज की हेल्प प्रोवाइड करें और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाया जा सके उनकी एक्सपर्ट या स्पेशलाइजेशन का या उनके नॉलेज का। बोला उसी चीज़ को ध्यान में रख के हमें लेटरल एंट्रीज को भी अवेल करा देना चाहिए। इससे ट्विन ऑब्जेक्टिव्स हैं वो काम करेंगे। नंबर वन, एक तो फ्रेश टैलेंट आएगा और दूसरा कि जो अवेलेबिलिटी ऑफ मैन पावर है उसको हम ऑगमेंट कर सकते हैं कि हाँ हमारे पास में ऑप्शंस और भी अवेलेबल हैं अगर कोई इमरजेंसी या फिर नीड आती है तो। ठीक है, अब ये लेटरल एंट्री की जो प्रोसीजर है वो क्या है, देखो इसमें एडवर्टीजमेंट रिलीज़ किया जाता है UPSC के द्वारा और एक अपॉइंट, एक तरीके से एक्सपर्ट्स को फिर अपॉइंट किया जाता है। बेसिकली एड जो रिलीज हुआ था पहली बार वो 10 पोजीशंस के लिए किया गया था, जॉइंट सेक्रेटरी के लिए, अलग-अलग मिनिस्ट्री अलग-अलग डिपार्टमेंट में, और 40 पोजीशन जो थी वो डेप्यूटी सेक्रेटरी और डायरेक्टर के लिए रिलीज़ की गई थी। तो इसमें 2018 में जब ये एडवर्टीजमेंट लॉन्च हुआ था तो इसमें छः हज़ार सात सौ, सॉरी, छः हज़ार सतहत्तर एप्लीकेशंस आई थी, जिनमें से 9 इंडिविजुअल्स को फाइनली रिकमेंड किया था UPSC ने। और आप देखोगे उनमें से जो नाम है वो आपके सामने है, जैसे कि काकोली घोष, इन्होंने ज्वाइन ही नहीं किया। बाकी जैसे आमिर दुबे या राजीव सक्सेना, सुजीत कुमार बनर्जी, ऐसे करके ये कुछ और थे जिनको ज्वाइनिंग मिल गई। और इनमें से <clears throat> सुमन प्रसाद सिंह जिनका अपॉइंटमेंट हो गया था, बट 3 साल के अंदर अंदर ही उन्होंने रिजाइन कर दिया, मतलब 3 ईयर के कॉन्ट्रैक्ट पे थे और रिजाइन करने वाले थे अरुण गोयल। तो ऐसे कर, और वापस से प्राइवेट सेक्टर में वो चले गए, सेटिस्फाई नहीं हुए होंगे काम करने के तरीके से। तो इस तरीके से ये पूरा प्रोसेस था। तो लेटरल एंट्री का क्रिटिसिज्म ये है रिजर्वेशन को लेकर के कि रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता। बट पॉइंट ये है कि कॉन्ट्रैक्चुअल अपॉइंटमेंट होती है, इसमें 3 साल 5 साल के कॉन्ट्रैक्ट्स पे ये लोग आते हैं, तो वहाँ पर कोई ओपन कोटा है कि नहीं? जी बिल्कुल नहीं है। जब इंडियन एक्सप्रेस ने अपनी आरटीआई लगाई तो उसमें ये पता पड़ा कि ये जो अपॉइंटमेंट्स है ना, ये सिंगल पोस्ट के लिए है। वैसे तो चलो ठीक है कि 27 डायरेक्टर्स और 3 जॉइंट सेक्रेटरीज के लिए वैकेंसी निकाली है, बट वो 27 डायरेक्टर्स जो हैं वो अलग-अलग मिनिस्ट्री अलग-अलग डिपार्टमेंट के हैं, एक ही डिपार्टमेंट के नहीं है, तो वो सिंगल कैटेगरी में वो पोस्टिंग हो रही है, तो वहाँ पर रिजर्वेशन नहीं है। तो बेसिकली डिमांड क्या की जा रही है कि 13 पॉइंट रोस्टर वहाँ पे लगाए, जो कि करंटली अभी रिजर्वेशन पॉलिसी का मेन मेथड है। तो इसके हिसाब से जो अभी 27 डायरेक्टर्स की डिमांड की जा रही है और 3 जो जॉइंट सेक्रेटरीज की है उनकी पोस्ट की अगर बात करें तो रिजर्वेशन अगर लगाएं 13 पॉइंट रोस्टर का, तो 7 पोस्ट तो रिजर्व होनी चाहिए ओबीसी के लिए, 4 होनी चाहिए एससी के लिए, 1 होनी चाहिए एसटी के लिए, 2 होनी चाहिए ईडब्ल्यूएस सेक्रेटरी के लिए। बट जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस डिपार्टमेंट, ये जो पोस्टिंग्स हैं ये हर एक डिपार्टमेंट के लिए एक एक है, और जब एक ही पोस्टिंग के लिए जब एप्लीकेशन लेते हो तो वहाँ पर रिजर्वेशन एप्लीकेबल नहीं होता। और वही चीज़ है कि ये जो लेटरल एंट्री में एप्लीकेशंस हैं इनमें कोई रिजर्वेशन का प्रोविज़न नहीं है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की रिपोर्ट जो है वो आने वाली है 12 मार्च तक, और उसमें फोकस किया जा रहा है लोकलाइज्ड स्टोरिंग पे कि जो डेटा लोकलाइजेशन है उस पर ध्यान दे और माइनर से रिलेटेड जो डेटा है उसको थोड़ा ध्यान से हैंडल किया जाए, जिससे कि उनकी वल्नरेबिलिटी को कोई एक्सप्लॉइट ना कर पाए। तो पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल 2018 में इंट्रोड्यूस हो गया था, बट जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के पास में उसमें लगातार डिस्कशन डिबेट हो रहे हैं और उसमें फोकस किया जा रहा है एक तो पर्सनल सेंसिटिव पर्सनल इंफॉर्मेशन के स्टोरेज को लेकर के कि वो हमारे यहाँ पर इंडिया का डेटा है वो इंडिया में ही सर्वर्स में स्टोर होना चाहिए, ना कि यूएसए के सर्वर्स में। एक तो ये, दूसरा चिल्ड्रन या फिर माइनर जो हैं उनसे रिलेटेड जो भी डेटा है उसको प्रॉपर हैंडल किया जाए। तीसरा फाइनेंशियल एक्टिविटी जो भी हो रही है उसको एनोनिमाइजेशन, that means कि उनमें जो भी आइडेंटिटीज़ हैं उसको हाइड किया जाए, क्योंकि फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन का अगर हैकिंग होती है ना तो बहुत मुश्किलें होती हैं, लोग बहुत मुश्किलों से पैसा कमाते हैं। और साथ में अदर सेंसिटिव डेटा को भी प्रॉपरली मैनेज किया जाए। ठीक है, तो देखो वैसे तो तीन साल हो गए लगभग इस जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को इस पर्टिकुलर मुद्दे पे या इस बिल पे डिबेट डिस्कशन करते हुए, तो हर एक क्लॉज को लगभग 98 क्लॉज को एकदम डिटेल में डिस्कशन किया है। और साथ में आप देखोगे जो हमारे यहाँ पर डिजिटल प्लेटफॉर्म्स है जैसे Mastercard of Mastercard India, Visa, Paytm, Google, Google India, Facebook India, इनके एक्सपर्ट्स को भी बुलाया गया है, इनके ओपिनियन भी लिए गए हैं कि आप बताओ कि कैसा कानून होना चाहिए, आपके हिसाब से कैसे हम डेटा सिक्योरिटी को या पर्सनल डेटा को और ज़्यादा सिक्योर बना सकते हैं। Even IT ministry, law ministry, home affair ministry, U I U I D A I जो आधार कार्ड वाली एजेंसी है वो, national investigation agency, narcotics control bureau, reserve bank of India और बाकी और जो इम्पोर्टेंट मेंबर्स हैं उनके द्वारा भी पूरा प्रॉपर डिस्कशन किया है। देखो गूगल ने तो अपनी तरफ से ये कहा है कि बोला डेटा स्टोर करने में थोड़ी रिस्क रहेगी क्योंकि गूगल तो चाहता नहीं है। बाकी पेटीएम इंडिया या फिर ओला उबर जैसी जो कैब एग्रीगेटर्स हैं वो, इन्होंने जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के सामने कहा कि बोला डेटा लोकलाइजेशन वाला नॉर्म तो होना ही चाहिए। बाकी और मुद्दे आपको देख यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि जो वर्जन है बिल का ये 2018 में इंट्रोड्यूस हुआ था, पर लेटेस्ट जो वर्जन है वो थोड़ा कॉन्ट्रास्ट में है, धीरे धीरे चेंज आ रहा है। अब इसमें एक डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी की भी बात की गई है इस बिल में, जिसमें कैबिनेट, लॉ सेक्रेटरी और IT ministry के सेक्रेटरी तीनों मेंबर होंगे। 2018 का जो ड्राफ्ट था उसमें तो ये प्रोविज़न दिया गया था कि chief justice of India of है ना सुप्रीम कोर्ट के, या कोई भी कोई नॉमिनेटेड जज हो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के द्वारा, वो इस कमेटी को चेयर करेगा। बाकी अब देखते हैं रिकमेंडेशन आएगी तब और क्लियर हो जाएगा कि क्या है पूरा मुद्दा। और दूसरा जो आर्टिकल है वो ऑलरेडी हम देख ही चुके हैं कि जो लो या फिर मिडिल लोअर मिडिल इनकम वाले कंट्रीज है ना, वहाँ पर एजुकेशन के लिए बजट कितना डिक्लाइन कर गया है 65% से, जबकि हाई और मिडिल अपर मिडिल इनकम वाले जो कंट्रीज हैं वहाँ पर भी डिक्लाइन हुआ है एजुकेशन को जो फंड मिलता है वो, पर वहाँ पर इतना ज़्यादा नहीं है, वहाँ पर डिक्लाइन हुआ है 33%। तो ये जो रिपोर्ट है ना, ये यूनेस्को की जो ग्लोबल एजुकेशन मॉनिटरिंग एस्टैब्लिशमेंट है उसकी रिपोर्ट है, उसके हिसाब से बताया हुआ है। और इसमें कौन-कौन से कंट्रीज़ में स्टडी हुई है वो चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो।
कि लो इनकम कंट्रीज़ में Afghanistan, Ethiopia, Uganda, 14 middle lower middle income group जिनमें इंडिया भी है। ऐसे ही आप देखो 10 अपर मिडिल में जैसे ब्राज़ील, कोलंबिया, जॉर्डन, इंडोनेशिया इनसे, और 2 हाई इनकम कंट्रीज़ में भी जैसे कि चिली और पनामा, इनमें भी पूरी एक तरीके से स्टडी की गई थी। तो बेसिकली सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जिनको 2030 से पहले अचीव करना था वो अचीव करना थोड़ा सा डिफिकल्ट दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो डिस्कशन यहीं खत्म है। Thank you very much for watching this video.